हेलो बच्चों, chouhaniya Education चैनल में आपका स्वागत। बच्चों, आज हम eyt grade abhyas pustika विषय हिंदी कक्षा आठवीं के अंतर्गत पाठ बाईस गीता का मर्म के अति लघुत्तरीय प्रश्नों के उत्तरों को जानेंगे। इससे पूर्व अगर आपके द्वारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको प्राप्त होती रहेगी एवं वीडियो को लाइक एवं शेयर जरूर करें। बच्चों, हम देखेंगे प्रश्न क्रमांक एक, गीता का मर्म पाठ के अनुसार पंडित गोवर्ण ने राजपाट लेने से इनकार क्यों कर दिया? अब क्यों कर दिया, इसके लिए हम आंसर को देखेंगे। तो पंडित ने कहा कि मैं पंडित हूँ, राजभोग अथवा आधे राज का लालच मेरे आत्मा कल्याण के लिए उचित नहीं है। इस प्रकार से पंडित ने उत्तर दिया। इसके बाद हम प्रश्न दो का उत्तर देखेंगे। तो प्रश्न क्या है देखें, विद्वानों का आदर करने वाले आनंदपाल का व्यवहार क्यों बदल गया था? उत्तर लिख देंगे बच्चों हम, राज न देने और कुटिलता के कारण आनंदपाल का व्यवहार बदल गया था। इस प्रकार से हम इसके उत्तर को लिख देंगे। अगला प्रश्न है तीसरा, अर्जुन का धनुर्विद्या सीखने का उद्देश्य क्या था? यहाँ हम लिखेंगे उत्तर में कि न्याय की रक्षा और दुष्टों का दामन, दुष्टों, दुष्टों का दमन करने के लिए उन्होंने धनुर्विद्या सीखी थी। इसके बाद हम लघुत्तरीय प्रश्न देखेंगे। प्रश्न चार, राजा आनंदयाल ने पंडित गोवर्ण को हतोत्साहित करने के लिए क्या किया? उत्तर में लिखेंगे कि राजा आनंदयाल ने पंडित गोवर्ण को हतोत्साहित करने के लिए जानबूझकर, जो है मर्म न समझने की बात कही। इसके बाद हम प्रश्न पांचवा देखेंगे। तो महायोगी विशाख के अनुसार राजा आनंदपाल और पंडित गोवर्ण ने गीता के मर्म को क्यों नहीं समझा था? उत्तर लिख देंगे बच्चों हम इसमें, क्योंकि गोवर्ण यदि गीता का मर्म जान, जानते भी तो वे इस प्रपंच में न पड़ते, और यदि राजा आनंदपाल गीता का मर्म जानते तो वे इसका अनादर करते। इस प्रकार से हम इसका आंसर को लिख देंगे। इसके बाद प्रश्न छठवां देखेंगे हम। प्रश्न छठवां क्या है कि विद्वानों और पंडितों द्वारा राजा आनंदपाल को गीता का मर्म समझाने के लिए क्या-क्या प्रयास किए गए? उत्तर लिख देंगे बच्चों हम, विद्वानों और पंडितों द्वारा राजा आनंदपाल को गीता का मर्म समझाने के लिए बड़े-बड़े विद्वान पंडित उन्हें श्लोक की विवेचना करके और अर्थ समझा के तथा अनेकों उदाहरण के माध्यम से व्याख्या करते थे, किंतु राजा की समझ में कुछ नहीं आया था। इसके बाद दीर्घ उत्तरीय प्रश्न देखेंगे। प्रश्न क्रमांक सात, तो गीता का मर्म पाठ के अनुसार गीता का मर्म वास्तविक ज्ञान क्या है? उदाहरण सहित लिखिए। उत्तर लिख देंगे हम इसमें, गीता का मर्म पाठ के अनुसार गीता का मर्म निम्न है। नंबर एक, बिना फल की इच्छा के कर्म करते रहना। नंबर दो, निर्बल को सफल बनाने का प्रयत्न करना। नंबर तीन, लालच रखते हुए हमें कोई कार्य नहीं करना चाहिए। नंबर चार, नारी को हर संभव सुरक्षा प्रदान करना चाहिए। इसके बाद हम मूल्यांकन देखेंगे, जो हर पाठ के अंत में एक मूल्यांकन दिया होता है, जिसमें आपने क्या सीखा और क्या आपको समझ में आया, इसके विषय में इस पर मूल्यांकन पंद्रह है। अति लघुत्तरीय प्रश्न देखेंगे इसमें हम, तो नंबर आठवां, अर्जुन का प्रसंग सुनने के बाद राजा आनंदपाल के विचारों में क्या परिवर्तन हुए, तो उत्तर लिख देंगे, राजा समझ गया कि इस पद का उद्देश्य जन कल्याण होना चाहिए, ना कि भोग विलास। लघुत्तरीय प्रश्न देखेंगे, प्रश्न क्रमांक नौ, गीता का मर्म पाठ के अनुसार विद्या प्राप्त करने का वास्तविक उद्देश्य क्या है, तो उत्तर लिख देंगे कि इस पाठ के अनुसार विद्या प्राप्त करने का वास्तविक उद्देश्य मानव कल्याण होना चाहिए। इसके बाद दीर्घोत्तरीय प्रश्न में देखेंगे, प्रश्न क्रमांक दस, गीता का मर्म पाठ के आधार पर राजा आनंदपाल और पंडित गोवर्ण की मनोदशा का वर्णन अपने शब्दों में कीजिए। तो यहाँ हम उत्तर में लिख देंगे कि इस प्रसंग में राजा आनंदपाल के मन में हलचल मचा दी। उन्हें लगा कि राजा के रूप में उनका कार्य जन कल्याण होना चाहिए। राजा भोग की रक्षा नहीं, उनके मन में वैराग्य भाव हो जागृत हो गया। उन्होंने अपना संपूर्ण राजपाट गीता का मर्म सुनने वाले पंडित गोवर्ण को देने की इच्छा व्यक्त की। इधर महाज्ञानी गोवर्ण सोचने में लग गया कि पंडित, मैं तो पंडित हूँ, राजभोग अथवा आधे राज्य का लालच मेरे आत्मकल्याण के लिए उचित नहीं है। उनके मन में भी विरक्ति पैदा हो गई और वह भी राजपाट के मोह से मुक्त हो गया। तो इस प्रकार हमारा यह पाठ जो है पार्ट पार्ट बाईस गीता का मर्म के सारे प्रश्न हम जो है इसके हल हमने इसे वीडियो में दिए हैं। आशा है बच्चों आपको वीडियो पसंद आया होगा। इसी तरह और आने वाले पार्ट को हल करने के लिए वीडियो में बने रहें। धन्यवाद।